Hello everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favorite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हम कर रहे हैं cell cycle and cell division के NCERT solution. आज हम करने वाले हैं इसका पार्ट टू, मतलब आज हम करने वाले हैं इस चैप्टर को खत्म। आज हम करने वाले हैं कंप्लीट NCERT Solutions की सीरीज को। चलो स्टार्ट करते हैं, देखना कितने क्वेश्चन से आज हमें स्टार्ट करना है। क्वेश्चन सबसे पहले आ रहा है question number nine, which says find examples where the four daughter cells from meiosis are equal in size and where they are found unequal in size. अच्छा, आपको ऐसे एग्जाम्पल्स बताने हैं जहां पर मियोसिस से, मतलब मियोटिक डिवीजन से जो चार डॉटर सेल्स बनेंगे, ठीक है भाई, सिलेक्ट करने का मतलब क्या है, अपने हिसाब से चलाना है आपको। वो एग्जाम्पल देखने हैं जहां पर मियोटिक डिवीजन से जो चार डॉटर सेल्स बनेंगे, ठीक है, कौन से एग्जाम्पल में वो इक्वल इन साइज बनेंगे और कौन से एग्जाम्पल में वो अनइक्वल इन साइज बनेंगे। दो आपको बताने हैं एग्जाम्पल्स। फटाफट से बताएं मुझे आंसर, तो फिर मैं बताती हूँ, ठीक है। एक बार आप लोग कमेंट कर दो फटाफट से आंसर, उसके बाद मैं बताती हूँ कि कौन से वाले एग्जाम्पल में इक्वल साइज के डॉटर सेल्स बनेंगे और कौन से वाले एग्जाम्पल में अनइक्वल साइज के डॉटर सेल्स बनेंगे। फटाफट से बताएंगे आंसर। चलो देखते हैं। Time is over. सी, सबसे पहला एग्जाम्पल हमने लिया है स्पर्मेटोजेनेसिस का। स्पर्मेटोजेनेसिस वो प्रोसेस है जब मियोटिक डिवीजन होता है, मियोसिस होता है, और जो चार डॉटर सेल्स बनती हैं, मतलब जो स्पर्म्स बनते हैं, वो कैसे बनते हैं, इक्वल इन साइज, ठीक है। यहां पर देखो equal in size daughter cells बनती हैं, लेकिन अगर ओजेनेसिस की बात करें तो इसे कहते हैं अनइक्वल डिवीजन, इसे कहते हैं अनइक्वल डिवीजन, जहां पर जो साइज है वो कैसा हो जाता है, बहुत बहुत ज्यादा अनइक्वल हो जाता है। मतलब एक प्रॉपर सेल बनती है और जो तीन बनती हैं वो बहुत ही टाइनी सी पोलार बॉडीज बनती हैं, ठीक है। कैसी बनती हैं, टाइनी पोलार बॉडीज। तो इसलिए ये एग्जाम्पल है किसका, अनइक्वल डिवीजन का। कौन से वाले, मियोटिक। भाई मतलब ये डिजाइन मैंने नहीं डाली, ये अपने आप आई है, ठीक है, पर जो भी अच्छा है, ठीक। ये किसका एग्जाम्पल है, देखो जादुई शक्तियां, कभी तो बायो की क्लास में आना बंद करो। हाँ, किसका एग्जाम्पल है ये, मियोसिस का एग्जाम्पल है, ठीक। जब इक्वल इन डिवीजन, जब equal in size daughter cells बनेंगी तो ये एग्जाम्पल हम ले रहे हैं स्पर्मेटोजेनेसिस का। और ओजेनेसिस के अंदर क्या होता है, जब पहले डिवीजन होता है पेरेंट सेल से, ठीक है, डॉटर सेल जब बनती है, पहला फर्स्ट मियोटिक डिवीजन जब होता है तो एक बनती है नॉर्मल सेल और एक बनती है टाइनी पोलार बॉडी, ठीक है, ऐसे होता है। अरे यार ये क्या हो रहा है, मजा नहीं आ रहा, ऐसे होता है, ठीक है। अब ये जो नॉर्मल सेल जब डिवाइड करती है सेकेंड मियोटिक डिवीजन के लिए, अरे सेकेंड मियोटिक डिवीजन के लिए, तब भी एक नॉर्मल सेल बनती है और एक बनती है टाइनी पोलार बॉडी। और ये जो टाइनी पोलार बॉडी को अगर आप कंसिडर कर लो सेकंड मियोटिक डिवीजन के लिए, तो इसने भी बनाई क्या, दो टाइनी पोलार बॉडीज। तो मतलब एट लास्ट जो चार सेल बनी उनमें से सिर्फ एक ही नॉर्मल साइज है, ठीक है, एक ही नॉर्मल सेल है, बाकी तीन तो कैसी हैं, बिल्कुल कैसी हो जाती हैं, डीजनरेट हो जाती हैं, ठीक है, अनइक्वल इन साइज होती हैं, बहुत ही टाइनी सी पोलार बॉडी इन्हें कहते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस चलती है किसमें, ओजेनेसिस में। ये होता है किसमें, <coughs> ओजेनेसिस के अंदर। अरे यार ये रेड अपने आप क्यों आ रहा है, हम्म ठीक है। तो ये दो एग्जांपल्स हो गए। चलो आगे बढ़ते हैं इससे पहले कि रेड आ जाए फिर से। यस, क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है ये, distinguish anaphase of mitosis from anaphase of meiosis. अच्छा, mitosis के एनाफेज और मियोसिस के एनाफेज के बीच में डिफरेंस बताना है। तो देखो mitosis में एनाफेज आएगा एक बार, मियोसिस में आएगा दो बार। सबसे पहला डिफरेंस तो यही हो गया, फर्स्ट मियोटिक डिवीजन में आएगा, सेकंड मियोटिक डिवीजन में आएगा, ठीक है। अब फर्स्ट मियोटिक डिवीजन में जो एनाफेज होगा वो क्या करेगा और सेकंड मियोटिक डिवीजन में एनाफेज क्या करेगा, ठीक है, और मेटाफेज mitosis वाला एनाफेज क्या करेगा, चलो बताते हैं, चलो बताते हैं। देखो एनाफेज इज द स्टेज. सबसे पहले तो हम बेसिक उसका जो फीचर है उसकी बात कर लें कि स्टेज में होता क्या है। एनाफेज वो स्टेज है जिसके अंदर सेंट्रोमियर स्प्लिट होते हैं और क्रोमेटिड जो है वो क्या करते हैं, अपोजिट पोल्स की तरफ मूव कर जाते हैं, है ना। क्योंकि मेटाफेज में क्या हुए थे, वो एक इक्वेटर के अलोंग इक्वेटोरियल प्लेट बनाकर, इक्वेटोरियल प्लेट बनाकर क्या हो गए थे, अलाइन हो गए थे। एनाफेज में क्या होगा, उस इक्वेटोरियल प्लेट से अब क्रोमेटिड्स क्या होंगे, दो अलग अलग तरफ खिंच जाएंगे। ये डायग्राम हमने पिछली क्लास में भी बनाया था, एक बार और बना ले क्या, चलो दो सेल ही तो बनानी है, चलो बना लेते हैं फटाफट से, छोटा छोटा बना लेते हैं इस बार। एक सेल पहले मैं बनाऊंगी मेटाफेज की और फिर मैं बनाऊंगी एक एनाफेज की, ठीक है। बस आपको उसके उससे जनरल आइडिया लग जाए और उसके बाद हम फिर भले डायग्राम नहीं बनाएंगे, है ना। ये सेंट्रियोल बना लेते हैं हम परपेंडिकुलर, ये सेंट्रियोल बना लेते हैं हम परपेंडिकुलर, और सेंट्रियोल के बाद हम बनाते हैं क्या, एस्टर, राइट। सबको याद हो गया होगा अब तो सीक्वेंस के कैसे बनाती है मैम। सेल बनाओ, सेंट्रियोल्स बनाओ परपेंडिकुलर, एस्टर्स को बनाओ, फिर बनाओ क्या, फिर बना दो पहले क्रोमोसोम, है ना। हम बना रहे हैं पहले मेटाफेज और फिर बनाएंगे एनाफेज। फिर जो बचपन में आप कबूतर बनाते थे पेंटिंग में, वैसा स्ट्रक्चर बनाओ, ठीक है। और उस कबूतर के नीचे फिर एक और कबूतर बैठाओ, ऐसे उसी से अटैच करके, ये बन गए आपके क्रोमोसोम्स, और क्रोमोसोम के दो अलग-अलग स्पेसिफाई करके दिखा रहे हो आप क्या, क्रोमैटिड्स। अब इन्हें अटैच करवा दो इन्हीं सेंट्रियोल्स से, किससे के थ्रू, स्पिंडल फाइबर्स के थ्रू। ये हो गया अटैच बिल्कुल यहां से, ठीक है, काइनेटोकॉर्स के थ्रू, सेंट्रोमियर से, प्राइमरी कंस्ट्रक्शन से, ठीक है। ओ ये हमने क्या किया, हमने दोनों मेटाफेज बना दी। ये हमने क्या किया, हमने दोनों मेटाफेज बना दी। हाँ, ज्यादा ही कबूतर बना दिए। चलो इन कबूतरों को हम कर देते हैं, थोड़ा सा उड़ा देते हैं, ऊपर जाओ भाई, अरे यार इन कबूतरों को थोड़ा सा उड़ा देते हैं, ऊपर जाओ। और ये वाले कबूतर को भी हम थोड़ा सा उड़ा देते हैं, तुम नीचे जाओ। अब इन्हें अटैच कर देते हैं इनके पर्टिकुलर स्पिंडल फाइबर से। बन गया डायग्राम मेटाफेज और एनाफेज का, ठीक है, बन गया डायग्राम मेटाफेज और एनाफेज का। अब एक चीज जो मैं यहाँ पर बहुत बढ़िया तरीके से स्पेसिफाई कर दूं वो क्या है, इनके ये सेंट्रियोल्स, सेंट्रियोल्स नहीं, काइनेटोकॉर्स है ना, ये काइनेटोकॉर्स, ये काइनेटोकॉर जो यहाँ ज्यादा अच्छे से दिखाई देंगे, वहां उतने अच्छे से स्पेसिफाई नहीं हो रहे, यहाँ दिखेंगे ये काइनेटोकॉर्स। और क्या, इक्वेटोरियल प्लेट, ये इक्वेटर, इसके अलोंग ये बन गई इनकी इक्वेटोरियल प्लेट, और इस इक्वेटर से अब ये हो गए क्या, दो अलग-अलग पोल्स की तरफ मूव। बस यही होती है एनाफेज, दो अलग पोल्स की तरफ जब ये मूव कर जाते हैं, क्रोमेटिड एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं। कहां से, ये सेंट्रोमियर वाले रीजन से, प्राइमरी कंस्ट्रक्शन वाले रीजन से, जहां से एक क्रोमोसोम में दोनों क्रोमेटिड एक दूसरे से ज्वाइंड है, इसी रीजन से जब ये क्या होते हैं, अलग हो जाते हैं, यही फेज आती है आपकी एनाफेज। मेटाफेज के अंदर ये इक्वेटोरियल प्लेट बन रही है, ये एक अलाइनमेंट बन रहा है इक्वेटर के अलोंग। इक्वेटर क्या है, ये ये इक्वेटर है, ठीक है। तो this is what, this is equatorial plate. और अब इस इक्वेटोरियल प्लेट से जब ये क्या हो गए, अपोजिट मूव कर गए, तो ये क्या कहलाएगा, एनाफेज, ठीक है। तो एनाफेज का बेसिक आपको याद आ गया कि भाई ये क्या थी। अब mitosis meiosis में ये कैसे वेरी कर रही है, बस वो समझ लो। बेसिक याद आ गया कि एनाफेज क्या थी, अब mitosis और meiosis में ये कैसे वेरी कर रही है, बस ये समझना बाकी है, है ना। तो देखो, anaphase is the stage during which the centromere split, जहां पर ये जो सेंट्रोमियर है ना, जिसके थ्रू ये यहां पर अटैच थे दोनों, ये ये सेंट्रोमियर क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है। और जो क्रोमेटिड्स हैं वो कैसे हो गए, देखो एक दूसरे से जुदा हो रहे हैं, है ना, खींच के ले जाया जा रहा है उन्हें, यहाँ काइनेटोकॉर पकड़ के, उनका ऐसा काइनेटोकॉर पकड़ के और ऐसे खींच के ले जाया जा रहा है, ठीक है। ये देखो काइनेटोकॉर को पकड़ के ऐसे खींच के दो अपोजिट पोल में उनको लेके जाया जा रहा है, सेपरेट हो गए। द क्रोमोसोम मूव अपार्ट, और जो क्रोमोसोम है वो अलग-अलग एक दूसरे से दूर होकर मूव करने लगते हैं, toward the opposite poles, opposite poles की तरफ मूव करते हैं। These chromosomes are genetically identical, और ये जो क्रोमोसोम्स हैं ये जेनेटिकली आइडेंटिकल होंगे क्योंकि ये एक ही क्रोमोसोम के दो क्रोमेटिड है ना, तो these chromosomes are genetically आइडेंटिकल, क्योंकि ये एक ही क्रोमोसोम के दो क्रोमेटिड हैं, तो इसलिए ये क्रोमोसोम कैसे होते हैं, जेनेटिकली आइडेंटिकल होते हैं। और यहाँ क्या कहा उन्होंने कि देखो एनाफेज वन में दो एनाफेज होंगी, तो इसलिए एनाफेज वन में जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं वो आपस में क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। मतलब एक क्रोमोसोम और दूसरा क्रोमोसोम, जो दो क्रोमोसोम की पेयरिंग हुई थी, तो वहां पर अभी क्रोमेटिड नहीं, पहले तो दो क्रोमोसोम की जो पेयरिंग हुई है तो वो क्रोमोसोम आपस से सेपरेट होते हैं पहले तो, ठीक है। फर्स्ट एनाफेज में क्या होता है, जो दो क्रोमोसोम्स की पेयरिंग हुई है पहले वो क्रोमोसोम एक दूसरे से सेपरेट होंगे, मतलब वहां पर बनेगा कुछ ऐसा स्ट्रक्चर, यहां पर तो ये क्रोमेटिड्स है, वहां पर क्रोमोसोम ही होंगे पहले पूरे के पूरे, ये क्रोमोसोम और दूसरा ये क्रोमोसोम, ठीक है, ये पाए जा रहे हैं। अब ये क्या होंगे, जब पहला एनाफेज आएगा तो ये ब्लू वाला क्रोमोसोम पूरा ऊपर और येलो वाला क्रोमोसोम पूरा नीचे, ऐसे करके दोनों क्रोमोसोम एक दूसरे से अलग होंगे पहले एनाफेज में। दूसरे एनाफेज में क्या होगा फिर, फिर दूसरे एनाफेज में इनके क्रोमेटिड्स भी सेपरेट होंगे, ठीक है। Now hence in anaphase one the chromosome of each bivalent pair separate while the sister chromatids remain together. यहां पर हर एक पेयर के बायोवेलेंट मतलब दो क्रोमोसोम जो थे, ये जो बायोवेलेंट है इसमें से दोनों क्रोमोसोम एक दूसरे से अलग हो जाएंगे, लेकिन क्रोमेटिड अभी भी जुड़े हुए हैं। ये देखो, ये दोनों के क्रोमेटिड अभी भी जुड़े हुए रहेंगे, ठीक है। समझ आ रही है ये बात कि जो ये क्रोमोसोम्स हैं, ये क्रोमोसोम एक दूसरे से अलग होंगे, लेकिन इनके ये जो क्रोमेटिड्स है ना, इन क्रोमेटिड्स को जो मैंने यहाँ दो अलग कलर से दिखाया हुआ है, ये देखो यहाँ पर इनके क्रोमेटिड्स मैंने अलग नहीं करे, वरना आप बोलते कितने कलर हो गए मैडम, ठीक है। तो ये क्रोमेटिड्स एक दूसरे से अभी भी जुड़े हुए हैं। एनाफेज वन में ये कब अलग होंगे, एनाफेज टू में अलग होंगे। कब अलग होंगे ये, सेकेंड एनाफेज में, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट में क्या हुआ, see anaphase of mitosis, anaphase of meiosis. Mitosis की एनाफेज में जब ये अलग हो रहे हैं तो ये आपको दिखाई दे रहे हैं क्या, क्रोमेटिड्स, ठीक है, क्रोमेटिड्स दिखाई दे रहे हैं, ये देखो ऐसा ही बनाया था स्ट्रक्चर हमने। और यहाँ क्या दिखाई दे रहे हैं आपको, पूरे के पूरे क्रोमोसोम। देखो उसके पास कितने हैं, चार क्रोमेटिड्स हैं, ये देखो ये, क्योंकि उसके क्रोमेटिड अभी सेपरेट नहीं हुए, क्रोमेटिड सेपरेट होंगे उसके दूसरे एनाफेज में। ये एनाफेज वन है, ये एनाफेज वन है, ठीक। <coughs> चलो नेक्स्ट देखें, list the main differences between mitosis and meiosis. Mitosis और मियोसिस के बीच के मेन डिफरेंसेस आपको बताने हैं। mitosis और मियोसिस के बीच मेन डिफरेंसेस आपको बताने हैं कि क्या डिफरेंसेस होते हैं in between the mitosis and meiosis. चलो देखते हैं differences between mitosis and meiosis. See, mitosis जो स्टेज ऑफ डिवीजन है किस तरह से होती है और मियोटिक डिवीजन जो है वो किस तरह से सेल को डिवाइड करता है। सी, माइटोटिक डिवीजन के अंदर माइटोटिक डिवीजन के अंदर क्या होता है, इसको हाईलाइट कर लेते हैं यार, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, मजा नहीं आएगा। हाँ ये बात, mitosis, meiosis, यस। अभी देखते हैं भाई, थोड़ी सी ड्राइंग हो गई, अब मजा आएगा। देखो mitosis में क्या होता है। In mitotic division a single division results in two daughter cells. Mitotic division में एक सिंगल डिवीजन जो है वो बनाता है दो डॉटर सेल को। मियोसिस के बारे में आपको पता ही है, मियोसिस में होते हैं दो divisions, first meiotic division, second meiotic division. हर एक मियोटिक डिवीजन से दो सेल्स बनती हैं, ठीक है। मतलब एक सेल जो है वो एक बार में क्या करती है, दो सेल को बना देती है। ये फिनोमिना है किसका, mitosis का। और एक सेल एक बार में बनाती है दो सेल को, और फिर ये दो सेल बनाती हैं अगली बार में दो और दो, मतलब टोटल चार सेल को, ठीक है। ये फिनोमिना है किसका, मियोसिस का, ठीक है। अब ये जो एक बार डिवीजन हुआ है ये होता है फर्स्ट मियोटिक डिवीजन, और ये जो सेकंड टाइम पे हुआ है ये होता है सेकंड मियोटिक डिवीजन। इतनी बात तो क्लियर है सबको, है ना। तो सी माइटोटिक डिवीजन जो है वो एक सिंगल डिवीजन से दो डॉटर सेल बना रहा है, है ना, एक सिंगल डिवीजन पर दो डॉटर सेल को बना रहा है। और मियोटिक डिवीजन क्या करता है, meiotic division involves two successive divisions. इसके अंदर दो सक्सेसिव डिवीजन्स होते हैं, मियोसिस वन एंड मियोसिस टू, ठीक है। मियोटिक डिवीजन के अंदर दो सक्सेसिव डिवीजन्स होते हैं, meiosis one, meiosis two. These divisions result in four daughter cells, और इन डिवीजन से फिर फाइनली चार डॉटर सेल्स बनती हैं। इनको मैं रंग भर दूं क्या, है वो डॉटर सेल दिख रही नहीं दिख रही किसको, किसी को ये डॉटर सेल दिख रही है नहीं दिख रही? One two three four five six, देखो ये देखो, ठीक है, ये सब डॉटर सेल्स हैं। इनके बीच में दीवार भी खड़ी करनी पड़ेगी। अरे यार कितना कुछ करना पड़ता है। ये लो, ये क्या हुआ, मजा नहीं आया। ऐसे दीवार अभी सही है, ठीक है। mitosis से बनी क्या दो डॉटर सेल, और मियोसिस से बनी क्या चार डॉटर सेल, ठीक है। तो mitosis से बनते हैं एक डिवीजन से दो डॉटर सेल, और मियोसिस में होते हैं क्योंकि दो successive division, first meiotic division, second meiotic division, इसलिए बन जाते हैं क्या चार डॉटर सेल, ठीक है। क्या बनते हैं, चार डॉटर सेल, ठीक है। आप देख लेंगे next, mitosis is known as, mitosis is known as equational division, क्योंकि इसके अंदर जो पेरेंट सेल है उसके अंदर और जो डॉटर सेल है उसके अंदर का न्यूक्लियर क्रोमोसोम नंबर कैसा रहता है, सेम रहता है। क्रोमोसोम नंबर जैसे अगर मैं वहां लिखने जाऊंगी तो मैं क्या लिखूंगी, मैं यहां लिख दूंगी हैप्लॉइड है, हैप्लॉइड ही रहेगा, ठीक है। पेरेंट सेल से लेकर डॉटर सेल तक क्रोमोसोमल नंबर कंटेंट सेम। और यहाँ अगर मैं बात करूँ तो ये कैसी हैप्लॉइड, ये कैसी डिप्लॉइड से हैप्लॉइड, ठीक है, डिप्लॉइड से हैप्लॉइड। इस तरीके से ये डिवीजन होता है। किसके अंदर होता है ये? ये होता है भाई मियोसिस की कंडीशन में। मियोसिस की कंडीशन में ये जो डिवीजन है ये रिडक्शनल डिवीजन होता है जो क्रोमोसोम नंबर को हाफ कर देता है। मियोसिस की कंडीशन में ये रिडक्शनल डिवीजन होता है जो क्रोमोसोम नंबर को हाफ कर देता है, ठीक है। चलो अब देखें यहाँ पर कि meiosis is known as, mitosis is known as equational division, क्योंकि ये इक्वल इक्वल क्रोमोसोम नंबर को रख रहा है, and this is because the daughter cell have the same diploid number of chromosome as the parent. और अगर इसी की बात हम करें क्रोमोसोम नंबर की मियोसिस में, तो जो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन है इसे कहते हैं रिडक्शनल डिवीजन, क्योंकि यहाँ पर ये क्रोमोसोम नंबर को क्या कर देता है, हाफ कर देता है। और अगर सेकेंड मियोसिस की बात हम करें, सेकेंड मियोटिक डिवीजन की बात हम करें, तो ये भी इक्वेशनल डिवीजन होता है, मतलब इक्वल टू mitosis होता है, जिसके अंदर क्रोमोसोम नंबर कैसा रहता है, सेम रहता है। जो मैंने यहाँ अभी आपको लिख के दिखाया था, अगर आपने ध्यान दिया था, बस वही कहानी है, ठीक है। मैंने लिखने के बाद उसको इरेज इसलिए किया, यहाँ पर जो आप उसको रीड कर रहे हो, अब आप उसको रिलेट करो। देखो जो मैंने लिखा था mitosis में इक्वेशनल डिवीजन, मतलब जो पेरेंट का नंबर ऑफ क्रोमोसोम वही आपको लिखना है डॉटर सेल में। तो देखो यही लिखा था मैंने, टू एन, टू एन और टू एन। अगर डिप्लॉइड तो वही डॉटर सेल भी डिप्लॉइड ही बनती है, डिप्लॉइड पेरेंट से डॉटर सेल भी डिप्लॉइड ही बनती है, इक्वेशनल डिवीजन है, ठीक है। mitosis, मियोसिस जो होता है फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कहलाता है क्या, रिडक्शनल डिवीजन, ठीक है, रिडक्शनल डिवीजन। अब ये जो रिडक्शनल डिवीजन है इसमें पेरेंट के, अरे यार ये क्यों कलर चेंज कर रहा है अपने हिसाब से, ये कैसा है डिप्लॉइड, और जो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन से दो सेल बनी है, ठीक है, क्योंकि ये कैसा है रिडक्शनल डिवीजन है। फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कैसा है, रिडक्शनल डिवीजन है, कटना नहीं है भाई। फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कैसा है, रिडक्शनल डिवीजन है, और सेकंड मियोटिक डिवीजन भी कैसा है, इक्वेशनल, जैसा ये इक्वेशनल, ठीक है। अब क्या होगा, अब क्या होगा, सेकंड मियोटिक डिवीजन इक्वेशनल था, इक्वेशनल का मतलब होता है कि जितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम पेरेंट में उतने ही डॉटर सेल में, तो ये पेरेंट सेल्स हैं अभी हमारे सेकंड मियोटिक डिवीजन के लिए, और इनकी डॉटर सेल्स में क्रोमोसोम नंबर भी सेम रहना है। तो ये देखो हैप्लॉइड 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 हैप्लॉइड। समझ आया, समझ आया, बताओ समझ आई कहानी? बहुत ज्यादा छोटू छोटू कहानी है पर समझ आई या नहीं ये बताओ। कहानी बहुत ज्यादा छोटू छोटू है पर समझ आई या नहीं ये बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। ये जो दो बादल हैं पर्पल और येलो कलर के, ये तो समझ आ ही गए होंगे, है ना। आगे देखें, आगे देखें, mitosis इक्वेशनल, मियोसिस में फर्स्ट मियोटिक डिवीजन रिडक्शनल, दूसरा इक्वेशनल, ठीक। आगे देखो, prophase is short and does not comprise any phase. जो प्रोफेज है इनकी वो कैसी है, शॉर्ट फेज है। Prophase is a short phase और इसमें कोई आ, अलग सब फेजेस नहीं होती, ठीक है। प्रोफेज की कोई सब फेजेस नहीं होती। ऐसा क्यों बोलना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ होती है ना मियोसिस में। ऐसे क्यों बोलना पड़ रहा है, क्योंकि मियोसिस में होती है सब फेसेस। मियोसिस में प्रोफेज वन जो है वो बहुत ही लॉन्ग फेज होती है और उसके अंदर फर्दर पांच और ज्यादा फेजेस, सब फेजेस जिसे आप कह सकते हो वो सब होती हैं, जैसे कि लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैचिटीन, डिप्लोटीन, डायकाइनेसिस। ये सारी स्टेजेस इसके अंदर इसकी प्रोफेज में इन्वॉल्व होती हैं। किसकी प्रोफेज में इन्वॉल्व होती हैं ये? ये प्रोफेज वन में इन्वॉल्व होती हैं, मतलब फर्स्ट मियोटिक डिवीजन की प्रोफेज वन में, ठीक है। सेकंड की बात नहीं हो रही है, प्रोफेज वन की बात हो रही है, ठीक है। यहां पर प्रोफेज शॉर्ट है, उसकी कोई फर्स्ट और सेकंड वाली स्टेजेस तो यहाँ है नहीं और सब फेजेस भी नहीं है। यहां पर प्रोफेज वन जो है वो लॉन्ग फेज है और उसकी फर्दर पांच फेजेस निकल कर आती हैं, which are leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. Clear इतनी बात? अब देखेंगे next, there is no pairing of chromosome, है ना। mitosis में क्रोमोसोम्स की पेयरिंग नहीं होती। mitosis की कोई पेयरिंग या mitosis में क्रोमोसोम्स की कोई पेयरिंग या सिनेप्सिस का फॉर्मेशन, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स, ऐसा कुछ नहीं होता। mitosis में कोई सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स नहीं बनता, पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम नहीं होती, क्रॉसिंग ओवर नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, चैजमेटा फॉर्मेशन नहीं होता, कुछ भी नहीं बनेगा ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब कुछ जो नहीं है वो इसीलिए कहना पड़ रहा है हमें, जो चीज नहीं होती उसके लिए हम थोड़ी बोल बोल के बताते हैं, लेकिन हमें उस केस में ये चीज बोलनी पड़ती है कि मेरे पास नहीं है, जब मुझे बताना पड़े कि सामने वाले के पास है, राइट। हमेशा मेरे पास कुछ नहीं है वाली बात तभी निकल कर आती है जब मुझे कहीं दिख जाए कि इसके पास तो है, तो मैं बोलती हूँ नहीं भाई मेरे पास तो नहीं है, मेरे पास तो नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ से अगर वो हिंट मिल गई जो मैं देना चाह रही हूँ कि हमेशा कंपैरिजन से ही दुख उत्पन्न होता है, ठीक है। जो जीवन में दुख फील होता है कि मेरे पास ये चीज़ें नहीं है या जो भी नेगेटिविटी आती है वो इसी चीज़ से आती है जब आप कंपेयर करते हो, जब आप देखते हो कि यार इसके पास तो है, आप देखो ही मत, ठीक है, तो आपको पता ही नहीं चलेगा, आपको फील ही नहीं होगा कि आपके पास नहीं है, ठीक। तो this is the approach, this is the thought process. अगर आपको पॉजिटिव रहना है तो ये चीज सोचनी पड़ती है। Now In the zygotene stage of prophase, यहाँ पर प्रोफेज की जाइगोटीन स्टेज में ये सब कुछ होता है, ठीक है। जाइगोटीन में होता है, देन, अ, पैचिटीन में कुछ होता है, इस तरीके अलग-अलग स्टेजेस में ये सारी चीजें होती हैं। जैसे कि अगर हम बात करें जाइगोटीन स्टेज जो है प्रोफेज की, प्रोफेज 1 की, उसके अंदर क्या होता है, क्रोमोसोम्स की पेयरिंग होती है। फिर पैचिटीन फेज के अंदर क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है, चेस्मेटा बनता है डिप्लोटीन स्टेज में। ये सारे फॉर्मेशंस यहाँ पर मियोसिस में देखे जाते हैं, mitosis में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता। mitosis के अंदर ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता, ये सब कुछ होता है मियोसिस के अंदर, ये सब कुछ होता है मियोसिस फेज में। नेक्स्ट देखते हैं mitosis के बारे में। Synaptonemal complex is not formed. यहां पर जो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स है, मतलब दो होमोलोगस क्रोमोसोम की पेयरिंग से जो बनता है, मतलब सिनेप्सिस के बाद जो कॉम्प्लेक्स बनता है जिसे सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स हम कहते हैं, वो यहाँ नहीं बनेगा, ठीक है, यहाँ नहीं बनेगा। mitosis के केस में तो हर वक्त यही बोलते रह जाते हैं कि ये नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता, क्योंकि सारी कॉम्प्लेक्स जो मैकेनिज्म है, mitosis बहुत सिंपल फेज है, है ना, बहुत simple kind of cell division है। मियोसिस में सब कुछ कॉम्प्लेक्स है, तो mitosis में हम यही बोलते रह जाते हैं कि इसमें ऐसा भी नहीं होता, इसमें ऐसा भी नहीं होता, इसमें ऐसा भी नहीं होता, ठीक है। चलो, तो मियोसिस में क्या होता है, synaptonemal complex is formed during the zygotene stage of prophase 1। यहां पर सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स बनता है कब, प्रोफेज 1 की जाइगोटीन स्टेज पे। यहां पर बनता है सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कब, प्रोफेज 1 की जाइगोटीन स्टेज पे। जाइगोटीन कौन सी स्टेज है, दूसरी है ना, लेप्टो के बाद वाली, लेप्टोटीन देन जाइगोटीन, ठीक है। अब देख लो भाई anaphase. Anaphase involves the separation of chromatids of each chromosome. Anaphase के अंदर क्या होता है, प्रोफेज की बात तो हमने कर ली, सारी स्टेजेस की बात हमने कर ली। एनाफेज में क्या होता है, यहाँ पर जो दो, अ, क्रोमोसोम के अंदर जो क्रोमैटिड्स हैं उनको क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। और एनाफेज अगर हम बात करेंगे मियोसिस की, ठीक है, mitosis में क्या होता है, क्रोमोसोम के दो क्रोमैटिड दोनों एक दूसरे से अलग अलग हैं, जुदा जुदा, ठीक है, क्या कर दिए जाते हैं, अलग कर दिए जाते हैं। और मियोसिस की अगर हम बात करें कि मियोसिस में जो एनाफेज होता है, तो एनाफेज 1 में क्या होता है, दो क्रोमोसोम एक दूसरे से अलग होते हैं, क्योंकि क्रोमोसोम का पेयर बन चुका होता है ना, तो मियोसिस में जो पहला एनाफेज आएगा उसमें दो क्रोमोसोम एक दूसरे से अलग होते हैं, और दूसरा एनाफेज जो आएगा उसके अंदर फिर एक हर एक क्रोमैटिड के हर एक क्रोमोसोम के दोनों क्रोमैटिड अलग हो जाएंगे, हर एक क्रोमोसोम के दोनों क्रोमैटिड अलग हो जाएंगे। ये चीजें मैं आपको बना के बता चुकी हूं, इसलिए मैं अब नहीं बता रही हूं, है ना। पिछले, अ, पार्ट से लेकर इस पार्ट तक हमने इस चीज को बहुत बार ड्रॉ कर लिया है, इसलिए मैं अब इसको नहीं बता रही। देखो भाई यहाँ पर वर्बली समझ लेते हैं। During anaphase 1 the homologous chromosome separate while the chromatid remain attached to the centromere.
सिर्फ होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, जो क्रोमैटिड्स हैं वो सेंट्रोमियर से अटैच रहते हैं। और अगर हम बात करें एनाफेज टू की, तो यहाँ पर क्रोमैटिड्स क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं और सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाता है। सेंट्रोमियर स्प्लिट होता है तभी क्रोमैटिड अलग हो पाएंगे, क्योंकि सेंट्रोमियर नहीं तो जोड़ के रखा है, सेंट्रोमियर नहीं तो जोड़ के रखा है। अगर सेंट्रोमियर स्प्लिट ना हो तो क्रोमैटिड कैसे अलग होंगे? सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाता है क्योंकि स्पिंडल फाइबर खींच रहा है उसको दो अलग अलग तरफ, ठीक है। स्पिंडल फाइबर क्या कर रहा है, खींच रहा है क्रोमैटिड्स को दो अलग तरफ काइनेटोकॉर से पकड़ के, बस इसलिए सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाता है और दोनों क्रोमैटिड्स एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं। पर ये क्रोमैटिड्स के सेपरेशन का काम होता है एनाफेज टू में, और एनाफेज वन में होता है क्या, क्रोमोसोम सेपरेट, और यहाँ देखो क्रोमैटिड सेपरेट लिखा होगा, हाँ क्रोमैटिड सेपरेट, ठीक है। ये डिफरेंस है एनाफेज वन और एनाफेज टू में, ठीक है। अगर कभी कोई आपसे ऐसे पूछे तो आप ऐसे भी बता सकते हो। ये डिफरेंस है किसमें, एनाफेज वन और एनाफेज टू में। एनाफेज वन में क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं और एनाफेज टू में क्रोमैटिड सेपरेट होते हैं। इस चीज को नोट कर लो, अगर ये वाला डिफरेंस कभी आया तो आप बता सकते हो। एनाफेज वन में क्या होता है, क्रोमोसोम सेपरेट, और एनाफेज टू में क्या होता है, क्रोमैटिड सेपरेट होते हैं। क्लियर है यहां तक? चलो आगे बढ़े। सी एक डिफरेंस और देख लो, mitosis plays mitosis plays a significant role in the healing, repair and growth of a cell. Mitosis क्या करती है? सेल की रिपेयरिंग में, सेल ग्रोथ में, सेल हीलिंग में हेल्प करती है। mitosis कहाँ हेल्प करती है? mitosis हेल्प करती है सेल को हील करने में, रिपेयर करने में, ग्रो करने में, ठीक। mitosis का इंपॉर्टेंट रोल होता है सेल को रिपेयरिंग करवाना, सेल की ग्रोथ करवाना, सेल को हील करवाना, ये mitosis का इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है। और अगर बात करें मियोसिस की, कि भाई देखो हमने ये तो पढ़ लिया कि माइटोटिक डिवीजन कैसे हो रहा है, ये भी पढ़ लिया कि मियोटिक डिवीजन कैसे हो रहा है, इससे पहले वाले क्वेश्चन में ये भी देख लिया कि mitosis कहाँ होता है और मियोसिस कहाँ होता है। होता ही क्यों है? सिग्निफिकेंस भी तो होगा, कुछ कुछ इंपॉर्टेंस तो होगी ना, वरना आ, क्यों हो रही है कोई भी प्रोसेस अगर होती तो क्यों होती है, उसकी कोई इंपॉर्टेंस होगी, उसका कुछ रीजन होगा, उसकी कुछ वजह होगी, उसकी कुछ जरूरत होगी, तभी वो हो रही है ना। तो जरूरत क्या है इसके होने की, सिग्निफिकेंस क्या है इसके होने का? सिग्निफिकेंस है कि ये हीलिंग करवाती है, रिपेयरिंग करवाती है, ग्रोथ करवाती है। और मियोसिस की अगर मैं बात करूं तो meiosis brings about variation and maintains the chromosome number from generation to generation. Meiosis क्या करती है? क्रोमोसोम नंबर को मेंटेन करके रखती है जनरेशन टू जनरेशन, और करवाती है क्या? वेरिएशंस, ठीक है। क्या करवाती है मियोसिस? वेरिएशंस को लेकर आती है। जो क्रॉसिंग ओवर उसके अंदर हुआ है उसकी वजह से क्या आता है? इंडिविजुअल वेरिएशंस जो हम सब में पाए जा रहे हैं ये आता है, ठीक है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इसका रोल होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि mitosis का कोई रोल ही नहीं है, ठीक है, रिप्रोडक्शन में हर जगह रोल है, लेकिन मियोसिस स्पेशली जो है वो किसके अंदर होती है? है एक चीज और लिख लो, mitosis जो होती है वो किसमें होती है? सोमैटिक सेल्स में।
ठीक है, mitosis होती है सोमैटिक सेल्स में और मियोसिस होती है जर्म सेल्स में। ठीक है, ये चीज और नोट कर लो ना, एट्थ पॉइंट डाल के इसको और नोट कर लो। <coughs> mitosis होती है सोमैटिक सेल में, मियोसिस होती है जर्म सेल में। <coughs> चलो ये पॉइंट नोट हुआ, सोमैटिक और जर्म सेल। सी नेक्स्ट देखेंगे what is the significance of meiosis. अभी जो हमने सिग्निफिकेंस देखा, बस अब सिग्निफिकेंस की बात कर लेते हैं भाई कि मियोसिस का सिग्निफिकेंस क्या है। ठीक है, क्यों होती है मियोसिस बताइए। सी पढ़ते हैं, चलो। Meiosis is the process involving, सबसे पहले तो वो थोड़ा सा एक जनरल सा एक्सप्लेनेशन देखो, क्वेश्चंस के ये आंसर्स हैं ना, ये हम टॉपिक तो पढ़ नहीं रहे हैं, तो क्वेश्चन का आंसर कभी भी ऐसे फ्रेम नहीं कर सकते कि आप डायरेक्टली सिग्निफिकेंस बताने लगो। पहले आपको मियोसिस का थोड़ा शॉर्ट एक्सप्लेनेशन तो देना पड़ेगा कि मियोसिस क्या है। तो meiosis is the process which involves the reduction in amount of genetic material, जिसमें जेनेटिक मटेरियल का अमाउंट रिड्यूस हो जाता है। It comprises two successive nuclear and cell divisions. इसमें दो सक्सेसिव न्यूक्लियर और Cell Divisions होते हैं। एक single cycle of DNA replication होती है, एक ही बार डीएनए रेप्लिकेशन होता है, अगली बार में नहीं होता है ना। फर्स्ट मियोटिक डिवीजन के वक्त डीएनए रेप्लिकेट करता है, दूसरी बार नहीं करता। As a result at the end of meiosis two, four haploid cells are formed. और इससे फिर क्या होता है, मियोसिस टू के बाद, सेकेंड मियोटिक डिवीजन के बाद चार हैप्लॉइड सेल बन जाती हैं। ठीक है, अब ये सब जो बन रहा है, ये सब जो हो रहा है, ये पूरा जो मियोटिक डिवीजन है, इसका सिग्निफिकेंस हम देख लेते हैं जो हमसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है। सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस, इसमें हम कुछ डिजाइन डाल सकते हैं ना, हम्म, रुक जाओ, ये बात, यस, चलो, हाँ, क्या पूछा है हमसे, सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस। सी, तो सबसे पहला क्या है significance, that meiosis maintains the chromosome number from generation to generation. इस बात का मतलब क्या है यार, अभी भी बोला इन्होंने सेम कि ये generation to generation chromosome number को मेंटेन करके रखती है। कैसे मेंटेन करके रखती है क्रोमोसोम नंबर को, देखो समझो, एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, ये ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, और एक और ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, एक और ऑर्गेनिज्म है। अब मैं अगर आपसे ये कहूं कि इनके बीच में होगी क्या, मेटिंग, ठीक है, इनके बीच में होगी क्या, मेटिंग, ताकि नए ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस हो सके। अब जो नया ऑफस्प्रिंग बनेगा, जो नया ऑफस्प्रिंग बनेगा, ठीक है, उसमें क्रोमोसोम नंबर कितना होगा और इनमें क्रोमोसोम नंबर कितना होगा, ठीक। चलो देखो, लगा लेते हैं जरा गिनती। देखो जो भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक, इनका क्रोमोसोमल कंटेंट होता है कैसा, डिप्लॉइड, ठीक है। ये सब ऑर्गेनिजम्स कैसे होते हैं, डिप्लॉइड ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक है। मैंने किसी ऑर्गेनिज्म का नाम नहीं लिया, ठीक। ऑर्गेनिजम्स कैसे होते हैं भाई, डिप्लॉइड, ठीक है। हम डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म के एग्जांपल को बात कर रहे हैं अभी। अब ये डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म जब गैमीट बनाते हैं, है ना, गैमीट्स का फ्यूजन होता है ना, तो जब ये गैमीट बनाते हैं तो आप ये समझो कि अगर एग्जाम्पल लेना, देखो यहां पर मैं एक केस बना रही हूं और फिर यहां पर हम बनाएंगे दूसरा केस, ठीक है। ये जो डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म है, ठीक, जब ये अपना गैमीट बनाएंगे, अगर ये अपना गैमीट भी कैसा बना दें, डिप्लॉइड ही बना दें, ठीक है, डिप्लॉइड ही बना दें, तो जब इन दोनों गैमीट का फ्यूजन होगा, जब इन दोनों गैमीट्स का फ्यूजन होगा तो आप समझो कि जो नया इंडिविजुअल बन रहा है उसके अंदर क्रोमोसोम नंबर क्या होगा, सोच के देखो, क्या ऐसा पॉसिबल है? क्या ऐसा होना पॉसिबल है? नहीं, ये तो एबनॉर्मल कंडीशन डेवलप कर देगा। इससे तो मैम नॉर्मल कंडीशन जो है वो पॉसिबल ही नहीं हो पाएगी। जो एक नॉर्मल इंडिविजुअल बनना चाहिए डिप्लॉइड, यहां पे डिप्लॉइड लिखो, ठीक है, इंडिविजुअल जो है वो नॉर्मल कैसा बनना चाहिए, डिप्लॉइड इंडिविजुअल बनना चाहिए, क्योंकि उसकी जो स्पीशी है वो डिप्लॉइड इंडिविजुअल ही कैरी करती है, ठीक है। अब डिप्लॉइड इंडिविजुअल बनेगा कैसे? एक केस में बनेगा मैम, अगर इनके गैमीट्स जो हो वो कैसे हो, हैप्लॉइड। अगर इनके गैमीट्स जो हो वो कैसे हो, हैप्लॉइड। चलो देख लेते हैं इनके गैमीट्स कैसे होने चाहिए मैम, हैप्लॉइड होने चाहिए ऐसे, ठीक है। फिर जब इनका फ्यूजन होगा तो जो इंडिविजुअल बनेगा वो भी बनेगा डिप्लॉइड। हालांकि ये केस मैं यहां लिखने वाली थी पर मैंने यही लिख दिया, ठीक है, चलो देख तो लिया आपने, राइट। तो ये वाला जो केस है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसके लिए इंपॉर्टेंट है क्या कि जो डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म है वो जो गैमीट बना रहा है अपने, वो गैमीट वो हमेशा कैसे बनाए, हैप्लॉइड। मतलब अपना क्रोमोसोमल कंटेंट वो कैसा कर दे, हाफ, ताकि एक इंडिविजुअल से हाफ जाए एक गैमीट में, एक से जाए हाफ दूसरे गैमीट में, और दोनों के मिलके फिर से डबल जो बनेगा डिप्लॉइड वो नॉर्मल कंडीशन को ही डेवलप कर दे। क्लियर इतनी बात? अब ये वाली कंडीशन के लिए क्रोमोसोमल कंटेंट हाफ करने की जरूरत है। सेल जब डिवाइड करे, ये वाली सेल जब डिवाइड करे तो ये कैसे करे, क्रोमोसोमल कंटेंट को हाफ करे। ये सेल है कौन सी, जर्म सेल, ये है क्या, गैमीट्स, और ये जो बना है ये क्या बना है, जाइगोट। ठीक है, ठीक है। तो ये जो जर्म सेल है ये कैसी दिख रही है आपको, डिप्लॉइड। ये बनाएगी गैमीट कैसे, हैप्लॉइड। इनका होगा फ्यूजन तो बनेगा क्या, डिप्लॉइड जाइगोट, मतलब नया इंडिविजुअल का सेल। ठीक, तो अब इस कंडीशन के लिए सबसे पहली बात जो यहां पर निकल कर आई वो ये कि एक जर्म सेल को गैमीट बनाने के लिए जरूरत होती है क्या करने की, रिडक्शनल डिवीजन को करने की, मतलब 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 मियोसिस करने की। सिर्फ मियोसिस में ही ऐसा हो सकता है कि क्रोमोसोमल कंटेंट हाफ हो जाए। तो अब समझ आया आपको मियोसिस का सिग्निफिकेंस, बताओ। ये पूरी कहानी आपको क्या सिखाई कि अगर जो जर्म सेल है जो क्या बना रही है, दोनों पेरेंट के गैमीट को बना रही है, अगर वो मियोसिस ना करे तो वो हैप्लॉइड गैमीट कैसे बनाएगी, और अगर वो हैप्लॉइड गैमीट ना बनाए तो उनके फ्यूजन से जो इंडिविजुअल बन रहा है वो नॉर्मल कंडीशन का डिप्लॉइड इंडिविजुअल कैसे बनेगा। दिक्कत आएगी या नहीं बताओ, समझ आई बात, समझ आई बात या नहीं ये बताएं जरा। तो इसीलिए यहां पर इस टर्म को यूज किया जा रहा है कि मियोसिस जो है वो क्या करती है, generation to generation chromosome number को मेंटेन करके रखती है। ये मैंने यहां पर इतनी सारी कहानी से क्यों समझाया, क्योंकि यहां पर आता है कंफ्यूजन। यहां लगता है कि मैम ये कहां क्रोमोसोम नंबर मेंटेन कर रही है, मियोसिस तो क्रोमोसोम नंबर को हाफ करती है, मेंटेन करने का काम तो mitosis कर रही है। अरे भाई mitosis क्रोमोसोम नंबर मेंटेन करके रखती ठीक है, इक्वल बना के रखती ठीक है, लेकिन वो इंडिविजुअल के केस की बात नहीं हो रही, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात नहीं हो रही, अगली जनरेशन की बात नहीं हो रही। यहाँ पर अगली जनरेशन में ये क्रोमोसोम नंबर को कैसे मेंटेन करके रख रही है, ये क्रोमोसोम नंबर को इस तरीके से मेंटेन करके रख रही है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के केस में। ये देखो जो इंडिविजुअल है, ठीक है, उनने जब नया इंडिविजुअल बनाया तो वो भी बनाया कैसा, डिप्लॉइड ही, जबकि बीच में गैमीट्स जो बने वो कैसे बनाए उन्होंने, हैप्लॉइड। ठीक है, तो मियोसिस क्या करती है, मियोसिस की वजह से जनरेशन टू जनरेशन जो क्रोमोसोम नंबर है वो मेंटेन रहता है। It reduces the chromosome number. It reduces the chromosome number to half so that the process of fertilization restores the original number in the zygote. ये क्रोमोसोम नंबर को हाफ इसलिए करती है गैमीट बनाते वक्त ताकि जब फिर से फ्यूजन होके जाइगोट बने तो पुराना जो, अ, क्रोमोसोमल नंबर है वो क्या हो जाए, वापस से रीगेन हो जाए। ठीक है, जो इंडिविजुअल बने वो वैसा ही बने जैसे कि मैच्योर इंडिविजुअल्स थे, डिप्लॉइड। क्लियर हुई बात यहाँ पर? ये जो पूरी की पूरी कहानी थी ये क्या आपको समझ आ गई? जरा बता दो, बता दो भाई, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, तब तक मैं जरा थोड़ी सी ड्राइंग कर लूं।
चले, क्लियर हो गया सबको यहां तक? आगे बढ़ जाएं। चलिए सी सेकंड देखेंगे significance of meiosis. Variations are caused by the crossover and the random distribution of homologous chromosomes between daughter cells. Variation कैसे आता है? हमने कहा कि ये वेरिएशन को कॉज करता है, तो वेरिएशन कैसे आता है? वेरिएशन ऐसे आता है कि जो यहाँ पर सबसे पहली प्रोफेज वन की सबसे पहली स्टेज में क्या हुआ था, होमोलोगस क्रोमोसोम की पेयरिंग जो हुई थी, इस पेयरिंग के वक्त होमोलोगस क्रोमोसोम की पेयरिंग से क्या हुआ था, इस पेयरिंग से क्या हुआ था, इनके बीच में क्या हुआ था, क्रॉसिंग ओवर। जब इन्होंने जेनेटिक मटेरियल को एक क्रोमोसोम का दूसरे क्रोमोसोम का क्या करा, कुछ कुछ हिस्सा मिक्स कर दिया, तो इन्होंने बनाया एक नया ही जेनेटिक मटेरियल, एक नया ही कोड बनाया। इससे क्या आया, वेरिएशन आया। मतलब अगर एक क्रोमोसोम जो कि ऐसा हुआ करता था, उससे आके दूसरा क्रोमोसोम जो कि अटैच हो गया, रेड सेलेक्ट किया था भाई, ये क्रोमोसोम उससे आके अटैच हो गया, ठीक है। पहले ये क्रोमोसोम कैसे हुए कर रहे हैं, बिल्कुल प्रॉपर येलो प्रॉपर रेड। अब जो क्रोमोसोम बनेंगे वो कैसे बन जाएंगे, देखो ऐसे बनेंगे। देखो इसका सिर्फ ये हिस्सा जहां से ये अटैच हुआ था, सिर्फ ये हिस्सा क्या हो गया, एक्सचेंज हो गया। तो अब देखो ये दोनों क्रोमोसोम पहले वाले से सिर्फ अगर एक कोड भी चेंज हो जाता है ना, एक सीक्वेंस भी चेंज हो जाता है, तो पूरा का पूरा जेनेटिक मटेरियल जो है वो डिफरेंट हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो बस इतनी सी चीज की वजह से आ गया क्या, वेरिएशन। अब जो इंडिविजुअल है उसका जो, अ, क्रोमोसोम है, ये जो क्रोमोसोम्स हैं ये क्या हो चुके हैं, नए हो चुके हैं, मॉडिफाई हो चुके हैं, वेरिएशन इनमें आ चुका है। इसी की वजह से आता है क्या, वेरिएशन। ये क्या है, इस चीज को, इस प्रोसेस को कहते हैं हम crossing over. This, uh, is the significance of meiosis, जिसमें होता है क्या, variations are caused by the crossover और crossing over and the random distribution of homologous chromosomes between the daughter cells. Variations play an important role in evolution. अब ये जो क्रोमोसोम्स बनेंगे इनका रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन होता है डॉटर सेल में। ऐसा नहीं है कि फिक्स है कि इस डॉटर सेल में ये वाला क्रोमोसोम देना है, इस डॉटर सेल को ये वाला क्रोमोसोम देना है। रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन होता है, नंबर फिक्स होता है, ठीक है। तो बस इस रैंडम, अ, डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से, इस क्रॉसिंग ओवर की वजह से आते हैं वेरिएशंस, और जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है किस चीज के लिए, इवोल्यूशन के लिए। ये वेरिएशंस बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं इवोल्यूशन के लिए। सेकंड देखते हैं क्या सिग्निफिकेंस है। सी क्रोमोसोमल म्यूटेशंस, उल्टा पेन चला रही थी मैं।
Talent. Chromosomal mutations are brought about by the introduction of certain abnormalities. ये जो क्रोमोसोमल म्यूटेशंस हैं ये कैसे आते हैं? ये कुछ एबनॉर्मलिटीज की वजह से आते हैं and these chromosomal mutations may be advantageous for an individual. ये जो क्रोमोसोमल म्यूटेशंस होते हैं ना, ये एडवांटेजेस भी हो सकते हैं और डिसएडवांटेजेस भी हो सकते हैं। क्रोमोसोमल म्यूटेशंस आते कैसे हैं? सी, क्रोमोसोमल म्यूटेशंस जो हैं वो किसी एबनॉर्मलिटीज की वजह से, मतलब नॉर्मल प्रोसेस चल रही है लेकिन अगर नॉर्मल ना चल के कुछ एबनॉर्मल कर दे तब आता है म्यूटेशन। ठीक है, जो नॉर्मल प्रोसेस आपने पढ़ी है मियोसिस की, इसी के वक्त, इसी क्रॉसिंग ओवर, इसी जेनेटिक वेरिएशन के वक्त क्या हो जाए, इसी इंटरमिक्सिंग के वक्त क्या हो जाए, नॉर्मल प्रोसेस की बजाय कुछ एबनॉर्मलिटीज क्रिएट हो जाए, तो उसी को हम कहते हैं क्या, क्रोमोसोमल म्यूटेशंस। ये कभी अच्छे भी होते हैं और ये कभी बुरे भी होते हैं, कभी इनके एडवांटेजेस भी होते हैं और कभी इनके डिसएडवांटेजेस भी होते हैं, और ज्यादातर डिसएडवांटेज ही होते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। Discuss with your teacher about haploid insects and lower plants where cell division occurs. आपको क्या डिस्कस करना है? आपको डिस्कस करना है कि हैप्लॉइड इंसेक्ट और लोअर प्लांट्स में Cell Division कहाँ होता है। ठीक है, कहाँ होता है ये पूछा गया है। ठीक, हैप्लॉइड इंसेक्ट में कहाँ होता है और लोअर प्लांट में कहाँ होता है Cell Division. फटाफट से भाई सोचो क्या लगता है आपको, उसके बाद फिर मैं बात करती हूँ, फिर हो जाएगा हमारा डिस्कशन। पहले आप बता दो, पहले आप बता दो आपको क्या लगता है कहाँ होता है हैप्लॉइड इंसेक्ट और लोअर प्लांट में Cell Division, उसके बाद मैं बताती हूँ आंसर। जल्दी से बताएंगे हैप्लॉइड इंसेक्ट और लोअर प्लांट में Cell Division कहाँ होता है। Where does the cell division occurs, where does the cell division occurs? See, the correct answer will be this. See, in some insects and lower plants, fertilization is immediately followed by zygotic meiosis. कुछ इंसेक्ट्स और प्लांट्स में क्या होता है, जैसे ही फर्टिलाइजेशन हुआ तुरंत क्या हो जाएगा, जाइगोटिक मियोसिस होगा, जिसकी वजह से जो ऑर्गेनिज्म है वो कैसा बनेगा, हैप्लॉइड बन जाएगा। मतलब ऐसा नहीं है कि फ्यूजन नहीं हुआ, ऐसा नहीं है कि फ्यूजन नहीं हुआ, दो गैमीट्स का क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ और जाइगोट तो बना, लेकिन वो जाइगोट तुरंत ही टूट गया, तुरंत टूट गया। ठीक है, ऐसा लग रहा है मैंने कुछ ऐसा सेट बना दिया। देखो, दो गैमीट्स का फ्यूजन हुआ, जाइगोट बना और वो वापस से टूट भी गया, ठीक है, तुरंत। मतलब यहाँ पे क्या हुआ, the fertilization is immediately followed by zygotic meiosis. Zygote ने क्या कर दिया, मियोसिस कर दिया, तो उसे क्या कहा हमने, जाइगोटिक मियोसिस।
This fertilization leads to what? This fertilization is immediately followed by zygotic meiosis, जिसकी वजह से ये जो ऑर्गेनिज्म बन रहे हैं ये कैसे बन रहे हैं? हैप्लॉइड। ये ऑर्गेनिज्म कैसे बन रहे हैं? हैप्लॉइड बन रहे हैं, ठीक है, which leads to the production of haploid organisms. This type of life cycle is called as haplontic life cycle. इस तरह की लाइफ साइकिल को कहते हैं हम हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, ठीक है। हैप्लॉइड इंसेक्ट और लोअर प्लांट जिनमें Cell Division होता है उनके बारे में हमें बात करनी थी। यहाँ पर हमने देखा कि हैप्लॉइड इंसेक्ट्स और लोअर प्लांट्स में Cell Division कैसा, हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल की कहानी कैसी। ये जो लाइफ साइकिल्स की बात यहाँ पर ये टर्म आया है हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। एक और आपने देखा हुआ है डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, ठीक है ना। एक और टर्म आप लोगों ने सुना हुआ है डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। कहां सुना हुआ है? कहां सुना हुआ है? प्लांट किंगडम में, ठीक है। हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल और डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, इन लाइफ साइकिल्स में ये क्या करते हैं? इंटरचेंज करते हैं। इसको ऐसा साइन बनाते हैं रिवर्सिबिलिटी का, ठीक है। इन लाइफ साइकिल्स को ये क्या कर लेते हैं, लाइफ स्टेजेस को ये क्या करते हैं, रिवर्स करते हैं, साइक्लिक वे में चलते हैं। डिप्लॉन्टिक से जाता है किस तरफ, डिप्लॉन्टिक से वापस आती है साइकिल किधर, हैप्लॉन्टिक की तरफ। रिवर्सिबिलिटी का साइन थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, साइक्लिक प्रोसेस का साइन बनाते हैं। डिप्लॉन्टिक से हैप्लॉन्टिक और हैप्लॉन्टिक से फिर से डिप्लॉन्टिक, ऐसे करके ये क्या करते हैं, अपनी स्टेजेस को चेंज करते हैं। और इसी चीज को हम कहते हैं, ये जो स्टेजेस चेंज करते हैं इसी को हम कहते हैं alternation of generation. Alternation of generation क्या कहते हैं इसे? अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ठीक है, जिसमें लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक से डिप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक से हैप्लॉन्टिक, हैप्लॉन्टिक से डिप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक से हैप्लॉन्टिक, साइक्लिक वे में चलती रहती है। क्या कहते हैं इसे? चेंजेस को, इस साइक्लिक चेंज को क्या कहते हैं? अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, है ना। तो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल क्या है? जब हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म बन जाता है और फिर से हैप्लॉइड, फिर से हैप्लॉइड, फिर से हैप्लॉइड, फिर से हैप्लॉइड चलता रहता है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। सी दूसरा क्या पूछा है? Some haploid cells in higher plant where cell division does not occur. कुछ ऐसी हैप्लॉइड सेल हायर प्लांट में भी होती हैं जहां पर Cell Division नहीं होता। कौन है वो? कौन है वो लोग? कौन सी है वो सेल्स? सी देखते हैं answer. The phenomena of polyploidy. Polyploidy के फिनोमिना की यहां पर क्या बात आई? द फिनोमिना ऑफ पॉलीप्लॉइडी, ये क्या हुआ?
The phenomena of polyploidy can be observed in some haploid cells in higher plants in which cell division does not occur. Polyploidy का ये फिनोमिना कुछ हैप्लॉइड सेल्स में भी ऑब्जर्व किया जाता है। किसकी? हायर प्लांट्स की कुछ हैप्लॉइड सेल में भी पॉलीप्लॉइडी का फिनोमिना ऑब्जर्व किया जाता है। पॉलीप्लॉइडी का मतलब क्या है कि आ, देखो हैप्लॉइड मतलब हम क्या कहते हैं, देखो इसे हम क्या कहते हैं, इस कंडीशन को हैप्लॉइड कंडीशन कहते हैं, है ना। और जब क्रोमोसोम नंबर क्या हो, डिप्लॉइड कंडीशन में हो, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं, डिप्लॉइड कंडीशन, ठीक है। और अगर क्रोमोसोम नंबर, ठीक है, अगर क्रोमोसोम नंबर इन दोनों से भी क्या हो, कुछ एबनॉर्मल ही नंबर पे चला जाए, ट्रिप्लॉइड हो जाए, तब क्या कहोगे, एक सेल में एक न्यूक्लियस, है ना। और आ, क्या कह रही हूं मैं, एक सेल में एक न्यूक्लियस, क्या कह रही हूं मैं, haploid condition, diploid condition, multi nucleated condition पे चला गया था दिमाग एकदम से, ठीक है, क्रोमोसोम नंबर की बजाय, ठीक है, हैप्लॉइड कंडीशन, डिप्लॉइड कंडीशन। और अगर आप समझो कि हैप्लॉइड और डिप्लॉइड से भी अलग अगर मल्टीपल प्लॉइडी लेवल की बात होगी तो उसी को हम कंसिडर करते हैं कि इसके अंदर पॉलीप्लॉइडी के अंदर कंसिडर करते हैं। अब इसके अंदर क्या होता है, कुछ हायर प्लांट के सेल में यह पाया जाता है जिसमें Cell Division नहीं हुआ है ना, बस क्या हुआ, न्यूक्लियर डिवीजन होता गया होता गया और Cell Division नहीं हुआ, जिसमें न्यूक्लियर डिवीजन होता गया लेकिन Cell Division नहीं हुआ, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, <coughs> पॉलीप्लॉइडी कहते हैं, जिसमें <coughs> सेल के पास, क्योंकि न्यूक्लियर डिवीजन तो हुआ था, Cell Division नहीं हुआ, तो यहां पर इस स्टेट में सेल के पास क्या होते हैं, मल्टीपल पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स। क्या होगा इस सेल के पास, मल्टीपल पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है। Then the basic set, polyploidy can be artificially induced in plants by applying colchicine to cell structure. Polyploidy का जो मैकेनिज्म है ये प्लांट में आर्टिफिशियली भी इंड्यूस किया जा सकता है। पॉलीप्लॉइडी का मैकेनिज्म प्लांट्स में आर्टिफिशियली भी इंड्यूस किया जा सकता है अगर उसे क्या दे दिया जाए, उसे ये पर्टिकुलर चीज जो है वो इंजेक्ट कर दी जाए, एकदम से रेड, एकदम से ब्लू, एकदम से येलो, अपनी मर्जी से कुछ भी। हम्म <coughs> चलो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है, can there be mitosis without DNA replication in S phase? क्या बिना डीएनए रेप्लिकेशन के mitosis हो सकता है? क्या ऐसा हो सकता है कि एस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन ही ना हो, क्या तब mitosis हो सकता है? बताओ।
अगर डीएनए रेप्लिकेशन नहीं होगा एस फेज में तो क्या mitosis हो पाएगा? देखेंगे answer. Mitotic cell division can not take place without DNA replication in S phase. अगर एस फेज में, सिंथेसिस फेज में, जो इंटरफेज की एस फेज है उसमें अगर डीएनए रेप्लिकेशन ना हो तो माइटोटिक डिवीजन नहीं हो सकता। ऐसा क्यों? Two important events takes place during S phase, है ना। दो इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं एस फेज के वक्त। पहला सिंथेसिस या डुप्लीकेशन ऑफ डीएनए और दूसरा डुप्लीकेशन ऑफ सेंट्रियोल। समझे? सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन भी वहीं पर होता है। अगर सेंट्रियोल एक ही होगा, ठीक है, तो फिर वो कैसे ऑपोजिट पोल्स की तरफ जाएगा, कैसे क्रोमोसोमल कंटेंट को खींचेगा, कैसे वो क्या करवाएगा, न्यूक्लियर डिवीजन को करवाएगा। सेंट्रियोल के बिना cell cycle में Cell Division कैसे पॉसिबल हो सकता है? तो अब समझ आया कि सिंथेसिस फेज से क्या लेना देना, सिंथेसिस फेज में लेना देना है इस डुप्लीकेशन ऑफ सेंट्रियोल से, इस डुप्लीकेशन ऑफ सेंट्रियोल से। अगर डीएनए रेप्लिकेशन नहीं होगा, एस फेज ही नहीं होगी, ठीक है, अगर एस फेज ही नहीं होगी, डीएनए रेप्लिकेशन ही नहीं होगा, जो कि एस फेज में दो इंपॉर्टेंट काम हो रहे हैं कि डीएनए का रेप्लिकेशन और सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन, ये दोनों चीज अगर नहीं हुई तो बताओ कि सेंट्रियोल जो होंगे वो दो अपोजिट पोल पर कैसे मूव करेंगे अगर वो दो नहीं होंगे, और जो मटेरियल है अगर वो डुप्लीकेट ही नहीं हुआ तो सेंट्रियोल उन दोनों को आधा आधा दोनों तरफ पोल पे बांटेगा कैसे, न्यूक्लियर डिवीजन करेगा कैसे? तो दोनों चीज इंपॉर्टेंट है, वरना Cell Division नहीं हो सकता, मियोसिस, सॉरी mitosis नहीं हो सकता। तो these are the two important events which takes place during S phase, मतलब सिंथेसिस फेज। पहला सिंथेसिस या डुप्लीकेशन ऑफ डीएनए, दूसरा सिंथेसिस या duplication of centriole. DNA duplication important है क्योंकि इससे ही क्रोमोसोम नंबर जो है वो मेंटेन रहेगा डॉटर सेल में, और mitosis जो है वो एक इक्वेशनल डिवीजन होती है, उसके लिए क्रोमोसोमल कंटेंट को इक्वल मेंटेन करने के लिए पहले डबल करेगी तभी तो इक्वलाइज करेगी, जरूरी है। And therefore the duplication of DNA is an important step, इसीलिए डीएनए डुप्लीकेशन भी इंपॉर्टेंट स्टेप है, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन भी इंपॉर्टेंट स्टेप है। डीएनए डुप्लीकेट होगा तभी वो क्या करेगा, दो सेंट्रियोल्स में अलग-अलग आधा-आधा बटेगा, और सेंट्रियोल दो होंगे तभी तो उसको आधा-आधा बांटेंगे, अकेला होगा तो किस तरफ कैसे खींचेगा, कैसे खींचेगा। एस्टर्स बना लिए मान लो इस एक सेंट्रियोल ने और बना लिए स्पिंडल फाइबर्स, अब ये क्या करे, हाँ पूरा जेनेटिक मटेरियल एक जगह से पकड़ के बैठा रहे, हाँ दोनों साइड से पकड़ के जब उनको वो खींचेगा, तोड़ेगा क्रोमैटिड्स को, तब तो डिवीजन होगा, ठीक। तो सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन जरूरी है, डीएनए का डुप्लीकेशन जरूरी है, एस फेज का होना बहुत जरूरी है। अगर एस फेज के फंक्शंस पूरे नहीं होंगे तो एम फेज का भी नहीं होगा। अब क्या पूछा है इन्होंने, can there be DNA replication without cell division? क्या ऐसा हो सकता है कि सेल के डिवाइड किए बिना, ठीक है, डीएनए रेप्लिकेशन हो सकता है क्या बिना Cell Division के? बताओ, can there be DNA replication without cell division? बहुत सिंपल सा आंसर है और बहुत ही डायरेक्ट सा आंसर है, ठीक है, बहुत डायरेक्ट सा क्वेश्चन, सिंपल सा आंसर, जल्दी बताओ। Can there be DNA replication without cell division? क्या Cell Division के बिना डीएनए रेप्लिकेशन हो सकता है? सी, देखते हैं answer. There can be DNA replication without cell division. यार सिंपल सी बात है, Cell Division वाली फेज तो दूसरी है, ये तो इंटरफेज का काम है ना, सेल का, अ, डिवीजन करने वाला फेज तो दूसरा है, mitosis meiosis वो फेज दूसरा है, ये तो इंटरफेज का काम है ना डीएनए रेप्लिकेशन करना। सेल उसके बाद डिवाइड करे ना करे उसे क्या मतलब, वो तो डीएनए रेप्लिकेशन तो इंटरफेज के अंदर आता है, एस फेज के अंदर आता है, वो तो हो जाएगा। तो इसलिए yes there can be DNA replication without cell division, ठीक है, Cell Division के बिना भी डीएनए रेप्लिकेशन हो सकता है। And during cell division the parent cell gets divided into two daughter cell. Cell division के वक्त जो पेरेंट सेल है वो दो डॉटर सेल में डिवाइड हो जाती है। However, if there is a repeated replication of DNA without any cell division, और अगर कभी ऐसा होता है <coughs> कि बिना किसी Cell Division के, ठीक है, बार बार क्या हो, डीएनए जो है वो रिप्लिकेट हो जाए, मतलब देखो सेल है, कब है, इंटरफेज में, कहां पर है अभी ये, इंटरफेज में। इसने क्या किया, अपना जेनेटिक मटेरियल जो है वो क्या था, इतना था, उसने उसको डुप्लीकेट कर दिया, डबल कर दिया, ठीक है। अब ये सेल जो है वो डिवाइड ही नहीं हुई, मटेरियल डबल कर लिया, डुप्लीकेट कर लिया, ये सेल डिवाइड ही नहीं हुई, ठीक है, और फिर से इसने डुप्लीकेट करना स्टार्ट कर दिया, तो भाई सेल एबनॉर्मलिटीज आएंगी, ठीक है, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज आएंगी। यहां पर अगर रिपीटेड रेप्लिकेशन होगा डीएनए का बिना किसी Cell Division के, then this DNA will keep accumulating inside the cell. ये जो डबल किया हुआ डीएनए है ये सेल के अंदर ही बन के रह जाएगा, क्योंकि उसको डिवाइड करने के लिए Cell Division तो हुआ नहीं। तो this would increase the volume of the cell nucleus, इसकी वजह से सेल का न्यूक्लियस जो है वो डबल हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, और होगा क्या, सेल एक्सपेंशन। अब यार न्यूक्लियस बड़ा होगा तो पूरी सेल को भी एक्सपेंड होना पड़ेगा, सेल एक्सपेंशन को कॉज होगा। An example of DNA duplication without cell division is, एक ऐसा एग्जाम्पल हम यहाँ ले रहे हैं जिसमें क्या होता है, डीएनए डुप्लीकेशन होता है लेकिन Cell Division नहीं होता, ठीक है। Commonly observed in the salivary glands of Drosophila, Drosophila के सलाइवरी ग्लैंड में ऐसा होता है। The chromosome undergoing repeated DNA duplication is known as polytene chromosomes. वो क्रोमोसोम जो कि रिपीटेडली डीएनए डुप्लीकेशन करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, ठीक है, उन क्रोमोसोम्स की बात हम कर रहे हैं जिनके अंदर का डीएनए रिपीटेडली अपने आप को डुप्लीकेट करता जा रहा है लेकिन डिवाइड नहीं हो रही सेल, तो इस तरह के क्रोमोसोम्स को हम कहते हैं पॉलीटीन क्रोमोसोम्स।
क्या कहते हैं? इस तरह के क्रोमोसोम्स को हम कहते हैं पॉलीटीन क्रोमोसोम्स। ठीक है, इस तरह के क्रोमोसोम्स को क्या कहते हैं हम? पॉलीटीन क्रोमोसोम कहते हैं। क्या मैकेनिज्म पढ़ा हमने? देखो, पूछा गया था हमसे कि क्या ऐसा हो सकता है कि Cell Division के बिना डीएनए रेप्लिकेशन हो जाए, तो हमने कहा हाँ यस, ऐसा हो सकता है, राइट। ऐसा हो सकता है कि बिना Cell Division के डीएनए रेप्लिकेशन हो जाए, क्योंकि उसका उससे कोई आ, ऐसा नहीं है कि उसको डीएनए रेप्लिकेशन को करवाने के लिए Cell Division का होना जरूरी है। डीएनए तो रेप्लिकेट कर जाएगा, उसको दिक्कत नहीं है, वो तो इंटरफेज का पार्ट है। इंटरफेज में भी किसका पार्ट है? एस फेज का पार्ट है, वो तो हो जाएगा, उसे कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर ऐसा होगा कि डीएनए रेप्लिकेशन होता जा रहा है और Cell Division नहीं ही हो रहा है, उस केस में क्या होगा? इस केस में ये होगा कि जो रिपीटेड रिप्लिकेशन होगा डीएनए का बिना Cell Division के, इसकी वजह से डीएनए जो है वो एक्यूमुलेट हो जाएगा बहुत सारा, double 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 double, nucleus enlarge हो जाएगा, न्यूक्लियस एनलार्ज हो जाएगा तो जो पूरी की पूरी सेल है ओवरऑल सेल भी एक्सपैंड करेगी, सेल एक्सपेंशन होगा। और इसका एक एग्जाम्पल है, ऐसा कहाँ होता है? ऐसा होता है ड्रोसोफिला के सलाइवरी ग्लैंड्स में। ठीक है, ड्रोसोफिला के सलाइवरी ग्लैंड्स में ऐसा होता है, सेल एक्सपेंशन होता है, न्यूक्लियस जो है वो कैसा हो जाता है, बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है। अब यहां पर क्या हमने पढ़ा कि इस तरह के जो क्रोमोसोम्स हैं जिनका जेनेटिक मटेरियल, जिनका डीएनए क्या कर ले, डुप्लीकेट करता रहे रिपीटेडली, लेकिन सेल डिवाइड नहीं कर रही, क्रोमोसोम नंबर नहीं बढ़ रहा, ठीक है, तो ये वाली कंडीशन में इस क्रोमोसोम को हम कहते हैं पॉलीटीन क्रोमोसोम। क्या कहते हैं इस क्रोमोसोम को हम? पॉलीटीन क्रोमोसोम कहेंगे। यहां तक क्लियर है क्या? चलो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 क्या कहता है? <coughs> See, analyze the events during every stage of cell cycle and notice how the following two parameters change. ठीक है, cell cycle का हर एक स्टेज का इवेंट आपको क्या करना है, एनालाइज करना है और ये बताना है, नोटिस करना है कि कैसे ये दो पैरामीटर्स चेंज होते हैं। नंबर ऑफ क्रोमोसोम कैसे चेंज होता है पर सेल, ठीक है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम पर सेल कैसे चेंज होता है। अच्छा ठीक है, देखते हैं। देखो सारे के सारे जो Cell Division के स्टेजेस हैं उन सबको एनालाइज करना है, सारे इवेंट्स को एनालाइज करके बताना है कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम पर सेल कैसे चेंज होता है। चलो भाई बता देते हैं, क्वेश्चन तो अच्छा है, पूछा भी बड़े अच्छे तरीके से है, बता देते हैं। <coughs> क्रोमोसोम नंबर सबसे पहले कैसे चेंज होता है? During anaphase one of the meiotic cycle. क्यों मियोटिक साइकिल पे आ गए ये लोग डायरेक्टली? क्योंकि mitosis में तो क्रोमोसोम नंबर चेंज ही नहीं होता और सेकंड मियोटिक डिवीजन में भी नहीं होता। कहां चेंज होता है? सिर्फ फर्स्ट मियोटिक डिवीजन में। क्रोमोसोम नंबर की हम बात कर रहे हैं, प्लॉइडी लेवल की हम बात कर रहे हैं, है ना, सिर्फ फर्स्ट मियोटिक डिवीजन में होता है। अब फर्स्ट मियोटिक डिवीजन में कहां कहां होता है वो देख लो।
एनाफेज वन में क्या होता है? देखो प्रोफेज में तो नहीं, मेटाफेज में भी सिर्फ अलाइन होता है, एनाफेज वन में होता है फिर अलग-अलग, अ, डिवाइड करने का काम। तो सबसे पहले शुरू हुआ कहां से? एनाफेज से। सबसे पहले आप आंसर देना स्टार्ट करोगे कहां से? एनाफेज से। कैसे पहुंचे आप इस बात पे कि हमें मियोटिक साइकिल की एनाफेज वन से ही आंसर देना है? देखो बेटा, क्योंकि mitosis में तो दो ही ऑप्शन थे हमारे पास, देखो उन्होंने पूरी cell cycle बोला, ठीक है। mitosis में तो क्रोमोसोम नंबर चेंज ही नहीं होता, इसलिए ये खत्म बात। मियोसिस में होता है, हाँ होता है, लेकिन कौन सी मियोसिस में होता है? वन में या टू में? वन में होता है, टू में नहीं होता, तो टू की बात भी खत्म हो गई। अब वन में कहां होता है? वन में कहां होता है? टू में तो नहीं होता, देखो सेकेंड मियोटिक डिवीजन में तो नहीं होता। वन में कहां होता है? वन में होता है सी प्रोफेज, मेटाफेज वन, एनाफेज वन और फिर क्या है? टीलोफेज वन। ठीक, प्रोफेज वन याद करो। मैं आपको सिर्फ इतना समझा रही हूं कि यहां पर इन्होंने डायरेक्टली एनाफेज वन ऑफ मियोटिक साइकिल क्यों आंसर देना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि mitosis कैंसिल आउट हो गया, मियोसिस सेकंड कैंसिल आउट हो गया, मियोसिस वन में से प्रोफेज वन कैंसिल आउट हो गया, क्योंकि यहां पर तो सिर्फ सेल ग्रोथ हुई थी, है ना, यहां पर तो सिर्फ सेल ग्रोथ हुई थी। और यहां पर मेटाफेज में क्या हुआ, मेटाफेज में क्या हुआ, मेटाफेज में तो सब एक लाइन में आए थे, डिवीजन वगैरह भी कुछ नहीं हुआ, क्रोमोसोम नंबर अभी बटना शुरू नहीं हुआ, है ना, यहां पर भी नहीं हुआ। फिर कहां हुआ था, एनाफेज में, इसमें भी नहीं हुआ, इसमें भी नहीं हुआ, सब कैंसिल आउट हो रहे हैं। एनाफेज में हुआ। एनाफेज में सबसे पहले क्रोमोसोम नंबर जो है वो क्या हुआ था, हाफ हुआ था, ठीक है। जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स थे वो क्या हो गए थे, एक दूसरे से जुदा हो गए थे, ठीक है, वो क्या हो गए थे, एक दूसरे से जुदा हुए थे। ये हुआ था एनाफेज वन में, इसलिए आंसर आ रहा है एनाफेज वन से। पढ़ लेते हैं अब क्या कहा उन्होंने, the homologous chromosome separate and start moving toward their respective poles. जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स थे वो सेपरेट हुए और अपने रिस्पेक्टिव पोल्स की तरफ मूव करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। As a result the bivalents get divided into two sister chromatids, और इसी की वजह से जो बायोवेलेंट्स थे वो डिवाइड हो गए किसमें, दो सिस्टर क्रोमैटिड्स में, और जो हाफ क्रोमोसोम नंबर था वो चला गया किसका, पेरेंट सेल का, कितना हाफ क्रोमोसोम नंबर चला गया दो डॉटर सेल में, ठीक है। पेरेंट सेल का जितना क्रोमोसोम नंबर था उससे half half number of chromosome चला गया दो डॉटर सेल में। Therefore the number of chromosome reduces in anaphase one, इसलिए नंबर ऑफ क्रोमोसोम कहां पर रिड्यूस हुआ, एनाफेज वन में रिड्यूस हुआ।
अब आप समझो सेकेंड एनाफेज, उसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम रिड्यूस होता है क्या? नहीं होता, सिर्फ क्रोमैटिड सेपरेट करते हैं, नंबर ऑफ क्रोमोसोम रिड्यूस नहीं होता उसमें, ठीक है। क्रोमैटिड सेपरेट होते हैं, नंबर ऑफ क्रोमोसोम रिड्यूस वहां नहीं होता, वो तो बिल्कुल सेम होता है, mitosis की तरह इक्वेशनल डिवीजन होता है, ठीक है। वो कैसा होता है? mitosis की तरह इक्वेशनल डिवीजन होता है, उसमें क्रोमोसोम नंबर हाफ नहीं होता। इसलिए आप यहाँ पर इसका आंसर क्या दोगे कि सारी की सारी साइकिल की, उन्होंने ये क्या कहा था हमसे कि आप पूरी, ठीक है, सारे के सारे इवेंट्स को एनालाइज करो cell cycle के, कर लिया हमने, सबको कर लिया, सारे इवेंट्स को एनालाइज कर लिया। फिर क्या पूछा कि भाई ये बताओ नोटिस करके कि ये जो number of chromosome पर सेल जो चेंज होता है वो कब होता है, तो वो होता है एनाफेज वन में, मियोटिक साइकिल के एनाफेज वन में नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो है वो क्या होता है, चेंज होता है। क्लियर है इतनी बात? एनाफेज वन में मियोटिक साइकिल की क्रोमोसोम नंबर चेंज होता है, रिड्यूस हो जाता है हाफ, किससे? पेरेंट से डॉटर सेल में। यहां तक कॉन्सेप्ट समझ आया? <coughs> दूसरा पूछ रहे हैं amount of DNA content per cell, per cell amount of DNA content कब बदलता है? आप बताओ, आप बताओ इसका आंसर सोचो जरा, जल्दी सोचो, जल्दी सोचो। डीएनए कंटेंट का अमाउंट पर सेल कब बदलता है? कौन सी स्टेज में आके बदलता है? बढ़ता है या कम होता है या फिर कुछ नहीं बदलता, सेम रहता है? क्या आंसर बनेगा? Analyze the event during every stage of cell cycle and notice how the following two parameters change. कैसे ये दोनों पैरामीटर्स चेंज होते हैं? सी, देखो आंसर क्या बनेगा। सी, ड्यूरिंग एनाफेज टू, एनाफेज टू की बात आ गई, ठीक है। एनाफेज टू के वक्त मियोटिक साइकिल के ही the chromatid separate, chromatid separate होते हैं, है ना, अभी बताया मैंने। पहले एनाफेज वन में क्या होता है यार, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसके लिए एक बार फिर से डायग्राम बनाना बनता है। देखो एनाफेज वन और एनाफेज टू बनाते हैं, एनाफेज वन और एनाफेज टू बनाते हैं। देखो एनाफेज वन में मैं बना देती हूँ, ठीक है, मैं सिर्फ दो ही क्रोमोसोम बना रही हूँ, ओके, ताकि मिक्स ना हो चीजें। ये बना दिए मैंने सेंट्रियोल्स। अब बनाने हमें एस्टर्स और स्पिंडल फाइबर्स, ठीक है। एस्टर्स और स्पिंडल फाइबर इस बार मैं सेम कलर से बना रही हूँ, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ठीक है, ये क्या है? एनाफेज वन, ये क्या है? एनाफेज टू, ठीक है, एनाफेज वन और एनाफेज टू। अब एनाफेज वन और एनाफेज टू को जरा देख लो एक बार, टू में क्या चेंज आएगा? अभी टू नहीं बनाई ना हमने, टू में क्या होगा देखो, ये जो एनाफेज वन में यहाँ पर दोनों साइड पे दो अलग-अलग क्रोमोसोम जो कि पहले जुड़े क-, हुआ करते थे, इनका जो पेयर था होमोलोगस क्रोमोसोम्स का, ये सेपरेट हुआ है ना। एनाफेज वन में क्या हुआ था, pair of homologous chromosome separate हुए थे, ठीक है, ये सेपरेट हो गए। फिर यहाँ से क्या हो जाएगा, एनाफेज के बाद टीलोफेज आएगी और ऐसे करके दो अलग-अलग सेल में, ठीक है, ऐसे करके दो अलग-अलग सेल में, इसको व्हाइट से ही करते हैं, देखो ऐसे करके फिर जब ये Cell Division होगा तो इतना क्रोमोसोम जो है वो एक सेल में चला जाएगा, ये दो क्रोमोसोम जो है वो एक सेल में चले जाएंगे, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल हमने ये वाली सेल ले ली, येलो क्रोमोसोम वाली, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने ये वाली सेल ली है, येलो क्रोमोसोम वाली। अब इसके पास कितने सेल हैं, अ, कितने क्रोमोसोम है, ये दो क्रोमोसोम है। ये दोनों क्रोमोसोम के क्या होंगे, एक एक क्रोमैटिड इस तरफ और दूसरे वाले क्रोमैटिड्स इस तरफ। और क्रोमैटिड्स की हालत कैसी होती है, ऐसी, है ना, ऐसी। कलर कौन सा लिया है हमने, ग्रीन, स्पिंडल फाइबर्स के लिए, ठीक है। ऐसा, ऐसी कहानी बनेगी भाई, ठीक है, ऐसी कहानी बनेगी। आप देखो जरा, अब क्या होगा, एनाफेज टू के बाद फिर से टीलोफेज आएगी, फिर से ये यहां से क्या हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे। अब देखो आप एनाफेज वन के बाद जो सेल्स बनी थी उनमें दो क्रोमोसोम्स थे, और यहां पर अब जो डिवीजन हुआ वो किस चीज का हुआ, यहां पर कौन सेपरेट हुआ, क्रोमैटिड सेपरेट हुए। एक ही क्रोमोसोम के दोनों क्रोमैटिड्स आप एक दूसरे से सेपरेट हो गए। और एनाफेज वन में क्या हुआ, दो क्रोमोसोम, ठीक है, एक पेयर के दो क्रोमोसोम सेपरेट हुए। एनाफेज टू में क्या हुआ, एक क्रोमोसोम के दो क्रोमैटिड सेपरेट हुए। Anaphase one, anaphase two, anaphase one, anaphase two. ये पूरा क्वेश्चन आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस ही बता रहा है ओवरऑल घूम फिर के, ठीक है। एनाफेज वन में क्या हो रहा है, pair of homologous chromosomes separates, ठीक है। और एनाफेज टू में क्या हो रहा है, chromatids of chromosomes separate. ठीक है, this is the basic difference between anaphase 1 and anaphase 2। समझे? पहला जो आपको कंडीशन बताया गया था उसमें आपसे यही पूछा गया था कि सबसे पहले क्रोमोसोम नंबर कब चेंज हो रहा है पर सेल, तो वो होता है जब होमोलोगस क्रोमोसोम क्या होते हैं, पेयर जब बदल, बिछड़ जाते हैं, मतलब एनाफेज 1 की कहानी। एनाफेज 2 आपसे यह पूछा गया कि जो डीएनए कंटेंट है वो कब बदलता है, तो देखो हर क्रोमोसोम के पास जितना डीएनए कंटेंट था अब वो हाफ हो गया ना, क्योंकि उसका आधा क्रोमेटिड चला गया उधर, आधा चला गया इधर, तो अब क्या हुआ, डीएनए कंटेंट भी चेंज हो गया। तो डीएनए कंटेंट कब बदलता है, जब क्रोमेटिड सेपरेट होता है, मतलब एनाफेज 2 में। <coughs> During anaphase 2 of the meiotic cycle, the chromatids separate as a result of what? As a result of splitting of the centromere. जो सेंट्रोमियर है वही स्प्लिट हो जाता है। यहाँ पर कौन स्प्लिट हुआ था? यहाँ पर सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स टूटा था, यहाँ पर सिनेप्सिस टूटा था, यहाँ पर पेयर टूटा था। यहाँ कौन टूट रहा है? यहाँ टूट रहा है सेंट्रोमियर। यहाँ कौन टूट रहा है? सेंट्रोमियर स्प्लिट हो रहा है। सी, अब ये जो सेंट्रोमियर है, it is the centromere that holds together the sister chromatids of each chromosome. और ये वो सेंट्रोमियर ही था बेचारा जिसने ये जो हर एक क्रोमोसोम के दो सिस्टर क्रोमेटिड है उनको जोड़ के रखा हुआ था, पकड़ के रखा हुआ था, दोनों को मिला के चिपका के रखा हुआ था। ये सेंट्रोमियर ही स्प्लिट हो जाता है। क्यों होता है बेचारा, वो भी नहीं चाहता दोनों को जुदा करना, पर ये है ना स्पिंडल फाइबर, क्या करें इनका, ये स्पिंडल फाइबर खींच रहे हैं उसको पकड़ के, काइनेटोकोर को पकड़ के खींच रहे हैं ये दोनों तरफ, तो इस वजह से वो सेंट्रोमियर दोनों का क्या हो जाता है, बीच का स्प्लिट हो जाता है और दोनों अलग हो जाते हैं मजबूरी में। तो as a result the chromatids move toward their respective poles. इस वजह से ये जो क्रोमेटिड हैं ये अपने अपने रिस्पेक्टिव पोल्स में जिस तरफ उन्हें खींच के ले जाया जा रहा है कि जहां सेंट्रियोल वहीं क्रोमेटिड, ये चले जाते हैं बेचारे मजबूरी में। And therefore at each pole a haploid number of chromosomes and a haploid amount of DNA is present. और इसी वजह से हर एक पोल की तरफ हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम या हैप्लॉइड अमाउंट ऑफ डीएनए जो है वो पाया जाता है। ये थी इस पूरी कहानी की क्या, इस पूरी कहानी की ये सार थी, ठीक है, समरी थी। चलो इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर देखते हैं आगे। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर देखते हैं आगे। भाई ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन सब कुछ हो गया है हमारा, NCERT Solution कंप्लीट हो गए हैं, चैप्टर हम कंप्लीट करने की तरफ बढ़ रहे हैं, cell cycle cell division थोड़ा सा बाकी है, देखो डन, आगे देखते हैं। See, during mitosis the number of chromosomes, during mitosis the number of chromosome remains the same. Mitosis के वक्त क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है, जो डीएनए डुप्लीकेट हुआ है किसमें, एस फेज में, वो सेपरेट हो जाता है दो डॉटर सेल्स में। एस फेज में जो डीएनए डुप्लीकेट हुआ था वो डॉटर सेल्स में सेपरेट हो जाता है एनाफेज के वक्त ही। यहाँ पर भी एनाफेज में ही होता है ये काम। तो एज अ रिजल्ट जो डीएनए कंटेंट होता है, ठीक है, डीएनए कंटेंट जो होता है न्यूली फॉर्म डॉटर सेल्स का, वो कैसा रहता है, सेम ही रहता है। तो यहाँ पर डीएनए कंटेंट में चेंज नहीं आता। डीएनए और क्रोमोसोमल कंटेंट में चेंज आता है कहाँ, मियोसिस में। किसमें, मियोसिस में। ठीक है, क्लियर है इतनी बात, क्लियर है इतनी बात। चलो एक बार देख लेते हैं सारे क्वेश्चंस जो भी हमने आज तक देखे हैं, आज तक जो हमने cell cycle cell division के क्वेश्चंस देखे हैं आज के सेशन में। ठीक है, चलो कहां से स्टार्ट किया था हमने, यहां से। Find examples where four daughter cells <coughs> form meiosis. Meiosis से जो चार डॉटर सेल्स बनती हैं वो इक्वल रहती है साइज में, ऐसा एग्जांपल बताना है, और <clears throat> एक एग्जांपल बताना है जहां वो अनइक्वल थी साइज में। ठीक है, तो स्पर्मेटोजेनेसिस में इक्वल रहती है, ओजेनेसिस में अनइक्वल रहती है। फिर अब आपको बताना था, डिस्टिंग्विश करना था between mitosis from anaphase one and meiosis. अच्छा, एनाफेज वन, अच्छा mitosis की एनाफेज और मियोसिस की एनाफेज वन के बीच डिफरेंशिएट करना था। ठीक है, हाँ चलो देखो भाई, इसका हमने डिफरेंस बताया था फिर कि mitosis जो होती है उसकी एनाफेज में क्या होता है, क्रोमेटिड सेपरेट होते हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट एनाफेज होती है उसमें क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, और ये हमने अभी बनाया था। ठीक है, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। एनाफेज ऑफ mitosis जिसमें क्रोमेटिड सेपरेट हो रहे हैं, एनाफेज वन ऑफ मियोसिस जिसमें क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे हैं आफ्टर क्रॉसिंग ओवर। अब हमें बताने थे मेन डिफरेंसेस बिटवीन mitosis और मियोसिस, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन कोई भी स्किप नहीं करेगा। mitosis मियोसिस के बीच का डिफरेंस, सबसे पहला डिफरेंस तो यही है कि जो मैंने लिख के दिखाया था कि ये होती है सोमैटिक सेल में, ये होती है जर्म सेल में। ये करती है क्या, एक डिवीजन पे दो डॉटर सेल बनाती है और ये दो डिवीजन करती है सक्सेसिव, पहले मियोसिस वन फिर मियोसिस टू और लास्ट में बनते हैं चार डॉटर सेल्स। ठीक है, इसे इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं, इसे रिडक्शनल डिवीजन कहते हैं। ठीक है, इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं mitosis को, और मियोसिस में जो दो स्टेजेस हैं, मियोसिस वन कहलाता है रिडक्शनल डिवीजन और टू कहलाता है इक्वेशनल डिवीजन ही। ठीक है, अब देखेंगे नेक्स्ट mitosis और मियोसिस। जो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स है और चेजमेटा फॉर्मेशन है, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स के अलावा और क्या बनता है यहाँ पर आपका चेजमेटा, क्रॉसिंग ओवर, ये सारी कंडीशंस यहाँ अप्लाई नहीं होती mitosis पे, मियोसिस पे सब होता है। ठीक है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल है किस चीज में, हीलिंग, ग्रोथ और रिपेयर में, और मियोसिस का फंक्शन होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, गैमीट फॉर्मेशन में। ठीक है, मियोसिस का सिग्निफिकेंस क्या है अभी बताया, gamete formation, chromosome number maintain करके रखता है, वेरिएशन को लेके आता है, क्रोमोसोमल म्यूटेशंस को कॉज करता है। हमें देखना था भाई हैप्लॉइड इंसेक्ट और लोअर प्लांट में Cell Division कहाँ होता है, कैसा होता है, तो हमने देखा कि हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल मेंटेन करते हैं। और कुछ हायर प्लांट्स में भी हैप्लॉइड सेल्स जो है वो Cell Division कैसे करती हैं, या जिनमें Cell Division होता ही नहीं तो फिर वो बना लेती हैं पॉलीप्लॉइडी वाली कंडीशन। Cell Division नहीं हुआ तो वो बना लेती हैं क्या, पॉलीप्लॉइडी वाली कंडीशन। क्या mitosis बिना डीएनए रेप्लिकेशन के हो सकती है? तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर डीएनए ही रेप्लिकेट नहीं करेगा, डुप्लीकेट नहीं करेगा, साथ ही साथ एस फेज में सेंट्रियोल भी डुप्लीकेट करता है, अगर यही नहीं बनेगा तो माइटोटिक अपैरेटस कंप्लीट नहीं होगा, और वो माइटोटिक अपैरेटस नहीं बना तो mitosis भी नहीं होगा, नहीं हो सकता। फिर हमसे पूछा गया क्या mitosis जो है वो <coughs> नहीं, क्या Cell Division जो है वो बिना डीएनए रेप्लिकेशन के हो सकता है? नहीं, क्या डीएनए रेप्लिकेशन जो है वो बिना Cell Division के हो सकता है? तो हाँ भाई हो सकता है, क्योंकि डीएनए रेप्लिकेशन इंटरफेस का पार्ट है और Cell Division उसकी दूसरी वाली फेज है। अगर डीएनए रेप्लिकेट कर रहा है तो वो इंडिपेंडेंटली कर रहा है, उसे मतलब नहीं कि बाद में सेल डिवाइड करे ना करे, फिर वो कंडीशन बाद में देखी जाएगी, ठीक है। अगर ऐसा कुछ केस होता है कि डीएनए रेप्लिकेट करता रहे रिपीटेडली और उसके बाद Cell Division वाली फेज ना आए, जो कि cell cycle में आनी चाहिए साइक्लिक वे में, अगर ऐसा नहीं होता है तो जो क्रोमोसोम्स है उनके अंदर जेनेटिक मटेरियल क्या होगा, डीएनए क्या होगा, रिपीटेडली डुप्लीकेट करेगा, रिपीट, रिपीटेडली क्या करेगा, रेप्लिकेट करेगा। उस केस को कहते हैं हम, उस क्रोमोसोम को कहते हैं पॉलीटीन क्रोमोसोम। क्या कहते हैं उसे? Polytene chromosome. फिर हमें बताने थे सारे के सारे cell cycle के इवेंट, सारी स्टेजेस को एनालाइज करके कि number of chromosome पर सेल कब बदलता। तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम कब बदलता है? एनाफेज वन ऑफ मियोटिक साइकिल में, और अमाउंट ऑफ डीएनए कब बदलता है? एनाफेज टू ऑफ मियोटिक साइकिल में, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के सारे क्वेश्चंस जिसके साथ हमने कंप्लीट कर लिया है chapter cell cycle and cell division with all of its NCERT solutions, ठीक है। सारे टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन और NCERT सॉल्यूशन हमने इसके कंप्लीट कर लिए हैं। आपका अगर कोई भी पोर्शन इसका मिसिंग रहा है तो उसको जरूर देख लेना, जरूर देख लेना, इससे पहले कि नेक्स्ट लेक्चर में हम कोई नया चैप्टर स्टार्ट करें, पुराना सब कुछ कंप्लीट कर लेना। कैसे करोगे भाई, कहाँ जाओगे, कैसे ढूंढोगे लेक्चर्स को? जाओगे अपने फेवरेट चैनल Magnet Brains के प्लेलिस्ट सेक्शन में, मिल जाएँगे आपको लाइव और रिकॉर्डेड लेक्चर्स के प्लेलिस्ट, और उन प्लेलिस्ट में जाके आप ढूंढ लोगे मुस्कान मैम के द्वारा पढ़ाए हुए सारे ही चैप्टर्स। अब तक हम जितने भी कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है, यहाँ तक हम सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। बस एक बायोमोलिक्यूल हमने बीच में स्किप किया था क्योंकि उसकी कोई कनेक्टिविटी नहीं थी। Cell the unit of life और cell cycle के साथ कनेक्टिविटी है, लेकिन बायोमोलिक्यूल की नहीं थी, उसे हम अब कंप्लीट करेंगे, ठीक है, उसे हम अब कंप्लीट करेंगे। अब तक नाइन चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं और ये सारे चैप्टर्स, ठीक है, नाइन चैप्टर्स मैं क्यों कह रही हूँ, ये चैप्टर नंबर टेन है, पर टोटल इन टोटल हम नाइन चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। मतलब हम अपना हम अपना कितना सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं? काफ़ी सारा, 50% के आसपास आ गए हैं। तो बस अब आपको क्या करना है, आपको भी मेरे साथ साथ ही चलते रहना है। कुछ भी अगर मिस आउट हुआ है तो चाहे आप चैनल से पढ़ो, चाहे आप ऐप से पढ़ो, चाहे आप वेबसाइट से पढ़ो, बस पढ़ते रहना और साथ साथ पढ़ते रहना, पीछे नहीं रहना है, ठीक है। हर जगह आपको पूरा का पूरा फुल कोर्स कंटेंट अवेलेबल हो जाएगा एब्सोल्युटली फॉर फ्री, और आप यूज कर सकते हो ई बुक्स और ई नोट्स को भी, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, स्टार्ट करेंगे एक नया chapter biomolecules. Till then bye bye, take care everyone.